आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ के तहत अयोध्या पहुंचे आबकारी मंत्री नितिन अग्रवाल ने शहर के नाका के गांधी आश्रम से तिरंगा यात्रा बाइक रैली को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इस रैली में सैकड़ों की संख्या में भाजपा कार्यकर्ता हाथों में तिरंगा लेकर बाइक रैली में शामिल हुए। इस दौरान आबकारी मंत्री नितिन अग्रवाल मीडिया से मुखातिब होते हुए कहा कि आज पूरा देश आजादी के अमृत महोत्सव में शामिल हो रहा है और घर घर पर तिरंगा लगाने की होड़ मच रही है। ये तिरंगा यात्रा जन आंदोलन बन रहा है और तिरंगा यात्रा एकता का संदेश दे रहा है। तो वहीं मंत्री नितिन अग्रवाल रिपीट तो वहीं मंत्री नितिन अग्रवाल ने समाजवादी पार्टी पर पलटवार करते हुए कहा कि समाजवादी पार्टी को जनता ने नकार दिया है। समाजवादी पार्टी मुद्दा विहीन हो गई है, अब न कोई मुद्दा न कोई विजन रहा। उन्होंने कहा, अखिलेश यादव को राजनीति सिखाने की जरूरत है। जब जनता लगातार चार बार नकार चुकी है तो उन्हें समझना चाहिए आखिर क्या कारण है। बेवजह आरोप लगाने से कुछ नहीं होने वाला। अब जनता ने उनको और उनकी पार्टी को असली चेहरा दिखा दिया है। इस बाइक रैली में सांसद लल्लू सिंह, विधायक वेद प्रकाश गुप्ता, महापौर ऋषिकेश उपाध्याय के साथ महानगर अध्यक्ष अभिषेक मिश्रा व भाजपा के कार्यकर्ता शामिल हुए। आइए दिखाते हैं VIRAT 24 NEWS के लिए अयोध्या से मनोज यादव की रिपोर्ट।
संदेशे आते हैं हमें तड़पाते हैं।
देश में मनाया जा रहा तो अयोध्या में आज इसके आप हरी झंडी दिखाएं, क्या क्या इसका?
देखिए, ये एक जन आंदोलन भी बन गया है और मैं तो कहूँगा कि जब आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने आह्वान किया था और प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री जी ने आह्वान किया था, तो आज हम लोग देख सकते हैं कि प्रदेश के जन जन में जागरूकता आई है और आज जिस तरीके से उत्साह से लोग तिरंगा यात्राएं निकाल रहे हैं, प्रभात फेरियां निकाल रहे हैं और हर घर में तिरंगा लगाने की एक मैं मैं देख रहा हूँ कि एक होड़ सी मची हुई है, एक मुहिम बन गया है।
ये मैं तेरह तारीख से जो ये तेरह से पंद्रह तारीख का जो अभियान है, मैं समझता हूँ प्रदेश के हर घर में एक तिरंगा जरूर लहराएगा। और हम एक संदेश भी दे रहे हैं कि तिरंगा क्योंकि एक हमारा राष्ट्रीय ध्वज है, हमारा अभिमान है, हम लोगों की पहचान है, इस तिरंगा यात्रा से पूरा देश एकजुटता का भी संदेश दे रहा है।
मंत्री जी, समाजवादी पार्टी आरोप लगा रही है कि भाजपा झंडे बेच रही है और हम फ्री दे रहे हैं।
देखिए, समाजवादी पार्टी को जनता ने पूरी तरीके से नकार दिया है और हम देख रहे हैं कि क्योंकि ना उनके पास कोई मुद्दा है, ना कोई विजन है। और मैं तो कहूँगा समाजवादी पार्टी के नेताओं से और ख़ासतौर से उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष से कि कम से कम राजनीति में कुछ सीखने का प्रयास करें। जब जनता लगातार चार बार उन्हें नकार चुकी तो उन्हें समझना चाहिए कि आखिर क्या कारण है। बेवजह के आरोप लगाने से कुछ होने वाला नहीं है। जनता ने उनको और उनकी पार्टी को सही उनका उनका असली चेहरा दिखा दिया है।
Thank you.